अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं Azib Rahman Khokhar. Welcome to Azi and Milo dot Pakistan. Last two videos में हमने internal and external stakeholders को डिस्कस किया। आज हम बात करेंगे connected stakeholders की। ओके, connected stakeholders की एग्जांपल में हम डेट होल्डर, कस्टमर और सप्लायर को ले सकते हैं। ओके, तो स्टार्ट करते हैं डेट होल्डर से। डेट यानी कर्ज, और जाहिर है कि कर्ज को देने वाला होल्ड करेगा, यानी कर्ज देने वाले की मर्जी है कि वो दे या ना दे। और ये एक आम सी बात है, जब भी कोई किसी दूसरे को कर्ज देगा तो लेने वाले की वर्थ चेक करेगा कि वो वापस दे भी सकता है या नहीं। और इसकी एग्जाम्पल के लिए हम बैंक को ले सकते हैं। अगर एक बैंक किसी बिजनेस को डेट देगा तो वो सारे फैक्टर्स देखेगा जिससे इसे ये श्योरिटी मिले कि उसे इसका रिक्वायर्ड रिटर्न मिलेगा। सप्लायर भी स्टेक होल्डर की इस टाइप से ताल्लुक़ रखते हैं। इनको as connected stakeholder understand करने के लिए अकाउंट रिसीवेबल के कनेक्शन में देखते हैं। मोस्टली बिजनेसेस अक्रूवल बेसिस पे काम करते हैं। बहुत कम बिजनेसेस 100% कैश पर काम करते हुए मिलेंगे आपको। एक सप्लायर गुड्स को सेल करने के बाद कुछ इस तरह रिकॉर्डिंग करता है। फ़र्ज़ करें कि सेल है सौ रुपये की, कैश डेबिट पचास रुपये, अकाउंट रिसीवेबल पचास रुपये और सेल्स क्रेडिट सौ रुपये, या अकाउंट रिसीवेबल सौ रुपये, क्रेडिट सेल्स सौ रुपये। अब इस कंडीशन में जाहिर है कि एक सप्लायर ये ज़रूर देखेगा कि इसे इसकी अमाउंट वापस मिलेगी या नहीं। इसके अलावा भी काफ़ी फैक्टर्स हो सकते हैं जिन पर एक सप्लायर फोकस करता हो। अब अगर कस्टमर की बात करें तो सबसे पहली चीज़ जहन में आती है वो है क्वालिटी और इसके बाद कंसिस्टेंसी, यानी प्रोडक्ट या सर्विस अच्छी भी हो और मुस्तकिल भी मिले, क्योंकि लोग एक अच्छी प्रोडक्ट को यूज़ करने के यूज़ टू हो जाते हैं और फिर ना मिलने पर परेशान होते हैं। ओके, तो यहाँ तक हमने internal, external और connected stakeholders को देखा। अब तक के लिए इतना ही। अल्लाह हाफिज़।